हेलो स्टुदेंट्स वेल्कूम टो मैं आपके साथ यहां डॉक्टर शालिनी आची क्लास में हम लोग प्रेसिडेंट और प्राइम मिनेस्टर इन दोनों के बीच में रिलेशन्शिप को डिसकस करने वाले हैं दोनों ही एक्जेक्यूटिव का पार्ट है प्रेसिडेंट जो कि नॉमिनल हैड है एक्जेक्यूटिव के इंडिया में और प्राइम मिनेस्टर जो कि रियल हैड है एक्जेक्यूटिव में तो यह दोनों ही एक्जेक्यूटिव का पार्ट है दोनों के बीच में क्या रिलेश चाहिए हो किसी तरह की एड की एडवाइस की नीड होती है उनको according to article 74 तब वो president और council of ministers से advice लेते हैं तो इन दोना के बीच में relations को हम लोग अपनी इस आज ही class में डिसकस करेंगे तो यहां basically तीन main articles हैं article 74, 75 and 78 यह तीनों ही articles president और prime minister के बीच में relationship को बताते हैं